स्वागते दोस्तों आपका हिंदी व्याकरण की आज की कक्षा में आज की कक्षा का हमारा विशय है हाथ शब्द से संबंधित मुहावरे आज हम हाथ शब्द से सुरू होने वाले मुहावरों के बारे में जानेंगे हर मुहावरा हाथ शब्द से शुरू होगा हम देखेंगे कि कैसे शब्द बदलते ही उनके अर्थ बदल जाते हैं आईए शुरू करते हैं मुहावरा शब्द अर्बी भाशा के मुहावरह से बना है जिसका अर्थ है अभ्यास या बातचीत है ऐसा वाक्यांश जो सामान्य अर्थ का बोध ने करा कर किसी विलक्षन विशेश या विचित्र अर्थ का बोध कराए मुहावरा कहलाता है अब हम हाथ शब्द से संबंधित मुहावरों के बारे में जानेंगे हाथ का खिलोना इसका अर्थ है किसी के आदेश के अनुसार काम करने वाला व्यक्ति इसका वाक्या है वरुन तो अपने मालिक का हाथ का खिलोना है हाथो हाथ बिक जाना इसका आर्थ है बहुत जल्दी बिक जाना मोहन अपने खेत से आम तोड़कर मंडी में ले गया वहे आम हाथो हाथ बिक गए हाथ उठाना इसका आर्थ है मारना या पीटना महेश ने अपने नोकर पर हाथ उठाया हाथ पाउं फूलना इसका आर्थ है डर से घबरा जाना पुलिस को अचानक दर्वाजे पर देख कर मेरे हाथ पाउं फूल गए हाथ पर हाथ धरे बैठना इसका आर्थ है कुछ काम काज नय करना, राधा हाथ पर हाथ धरे बैटने से काम नहीं चलेगा हाथ भर का कलेजा होना, इसका आर्थ है बहुत खुश होना, सरकारी नोकरी मिलने पर रवी का हाथ भर का कलेजा हो गया हाथ बटाना इसका आर्थ है मदद करना घर में सभी को एक दूसरे का हाथ बटाना चाहिए हाथ फैलाना याचना करना या मांगना किसी के आगे हाथ फैलाना अच्छी बात नहीं होती हाथ दो बैठना इसका आर्थ है आशा खो देना राज ने अपनी मां का बहुत इलाज करवाया लेकिन फिर भी वह उससे हाथ दो बैठा हाथ डालना इसका आर्थ है हश्त शेप करना दूसरे के काम में हाथ नहीं डालना चाहिए हाथ का मैल होना अती तुछ होना पैसा तो हाथ का मैल होता है इसके पीछे नहीं भागना चाहिए हाथ खीचना इसका आर्थ है पीछे हटना क्रिकेट प्रत्योगिता में भाग लेने से मेरे मित्र ने मेरा हाथ खीच लिया हाथा पाई होना इसका आर्थ है मार पीट होना खेल के मैदान में राम और श्याम की हाथा पाई हो गई हाथों के तोते उड़ जाना इसका आर्थ है स्टब हो जाना या चोंक जाना परिक्षा में कठिन प्रशन देखकर सीता के हाथों के तोते उड़ गए हाथ लगना, आर्थ है पाना या प्राप्त करना सडक पर चलते हुए मीरा को पैसों का बैग हाथ लग गया हाथ साफ करना, आर्थ है चोरी करना भीड में किसी ने मेरी जेब पर हाथ साफ कर दिया हाथों में चूडियां पहनना इसका आर्थ है कायरता का काम करना तुमने क्या हातों में चूडियां पहन रखी है जो तुम किसी की गलत बात का जवाब भी नहीं देते हाथ पैर मारना, बहुत परियास करना जीवन में सफल होने के लिए हाथ पैर मारना बहुत आवश्यक है हाथ जोडना, संबंद ने रखना, जरासी बात पर राज ने अपनी पतनी से हाथ जोड लिए हाथ मलना, इसका आर्थ है पच्ताना, अब हाथ मलने से क्या लाब? जब तुम्हें पढ़ने के लिए कहा तो था ये हाथ सब्द से संबंधित मुहावरे है, जिन्हें हमने जाना है अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आपको इसी तरहें की और जानकारी आसानी से मिलती रहे धन्यावाद